लोकसभा चुनाव से पहले मोधी सरकार के आखिरी पूर्ण बजट में स्वास्ते सुविधाओं में गरीब लोगों के लिए नैशनल हेल्थ प्रोटेक्शन स्कीम की घोशना की 10 करोड परिवारों को सालाना 5 लाख रुपे मदद की बात कही जेटली ने बताया हेल्थ और वेल्नेस के लिए किंद्र सरकार ने 12,000 करोड रुपे का फंड सुनिस्चित किया है जेटली ने कहा केवल स्वस्त भारत ही समरिद्ध भारत हो सकता है आयुशमान भारत प्रोग्राम में हम 2017 की हेल्थ पॉलिसी को मिशन के रूप में स्वीकार कर रहे है भारत आयुशमान प्रोग्राम के तहट देश के अलग-अलग हिस्सों में 1.5 लाख हेल्थ वेल्नेस सेंटर्स या कम्यूनिटी हेल्थ केर सेंटर खोले जाएंगे जो छूट और संक्रामक जैसे रोगों का उपचार होगा इन केंद्रों में लोगों को दवाईयां भी मुफ्त मिल सकें हेल्थ प्रोटेक्शन प्रोग्राम के लिए प्राइवेट सेक्टर से भी सहीयों की उम्मीद करते हैं सरकार गरीबों के स्वास्ते के लिए चिंतित है राश्ट्रे स्वास्त अभीमा के तहट 30,000 रुपए दिया जाते हैं कुछ राज्य सरकारों ने भी इसके लिए पहल की है सरकार चाहती है कि हिल्थ प्रोटेक्शन लोगों की आकांग्शाओं के अनुरूप हो हर परिवार 5,000,000,000 रुपए की सहायता देंगे जेटली ने कहा ये दुनिया का सबसे बड़ा हिल्थ प्रोटेक्शन कारेक्रम होगा जेटली ने कहा 10 करोड परिवार यानी 50 करोड लोगों को प्रतिवर्ष 5,000,000 रुपए की सुविधा सरकार उपलब्द कराएगी को 500 रुपए दिया जाएगा 24 ने मेडिकल कॉलेज बनाया जाएगे जिला अस्पतालों का दर्जा बढ़ाया जाएगा हर तन सदिय क्षेत्र में एक मेडिकल कॉलेज हम सुनिस्चित करने की कोशिश करेंगे हम ग्रामीन क्षेत्रों में खुले में शौच मुक्त करना चाहते हैं प्रधान मंत्री जीवन बीमा के तहत 2,000,000 का Life Insurance मिलेगा 13,000 करोड लोगों को इसमें लाया जा चुका है 2,000,000 लोगों का भीमा हो चुका है सरकार चाहती है अनसुचित जाती जन जाती के ज्यादा से ज्यादा लोग इसमें लाय जा सकते हैं